हलो मित्रों हलो दोस्तों कल की शाम कि आपने देखा होगा कल मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया था मैं एक रिसर्च में लगा हुआ था मैं सोच रहा था और मैं जितने भी मेरे गुरू है जिनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है मैं उनी के आर्टिकल्स उनी के ब्लॉक्स पढ़ रहा था और फिर पढ़ते पढ़ते चीज जहन में आई एक बात दिमाग में आई कि जैसे हम किसी राशी को देखते हैं जैसे हम किसी नक्षेत्र को देखा जाए तो जैसे कि आपको सब को पता है यह वीडियो में बना रहा हूं कोरोना वाइरस पे कोविड-19 पे और मैं थोड़ा सा नक्षेत्र के अंदर उतरने की कोशिश कर रहा हूं और आपसे बताना चाहता हूं कि जैसे मैंने मेरे पिछले वीडियो में आपको बताय था कि मंगल 24 अपरेल को अर्द्रा नक्षेत्र में प्रवेश कर गए हैं और वहीं पर 16 महीं तक रहेंगे नक्षेत्र जो रहेगा वह अर्द्रा है अर्द्रा नक्षेत्र के जो मालिक है वह है राहूं और फिर मैंने ये जानने की कोशिश की अर्द्रा नक्षेत्र के जो चर्ण है चार पदास है उस पदास के अंदर भी मंगल का जब प्रवेश आगे बढ़ेगा तो उसका परिणाम क्या होने जा रहा है तो उसी को लेकर के आपके लोग के सामने उपस्तित हुआ हूं मैं आ पास जो मैंने आप लिखा इसका मतलब होता है मंगल मंगल अर्द्रा नक्षेत्र में 24 अपरेल को प्रवेश करेंगे और 16 में तक यहां पर रहेंगे इस दौरान वो मिःधुन राशी में 6 डिगरी और 40 मिनिट से लेकर के 20 डिगरी तक रहेंगे मिःधुन राशी में मिथुल राशी में जो अर्द्रा नक्षेत्र है उसके चार पदा है एक दो तीन चार चारों ही पता जिससे आपको पता है इसको जो रूल करते हैं वो है रावू आप देखोगे डेट 24 तारीक को 6 डिगरी 40 मिनिट पे जब इन्होंने प्रवेश किया था मंगल ने प्रवेश किया था तो तारीक थी 24 अप्रेल और वो इसी जगाँ पे रहेंगे 30 अप्रेल तक जो के डेट निकल चुकी है जब मैं ही वीडियो बना रहा हूँ इस वक्त जो राशी प्रभावित हो रही थी वो थी धनू यानि कि इंग्लिश में कहते हैं साजिटेरियस और जो ग्रव थे वो थे गुरू गुरू कालपुर्ष कुंडली में जो नाचरली दो घर को दो घरों से उनका संबन्द है वो है नववा भाव और बारवा भाव नाचरली आज के परिस्तिती में आज के गोचर में आज के ट्रांजिट में आप देखोगे तो मैं अब इसको देख रहा हूँ के अब को बता दूँ कि यह मैं देखरा हूँ इस कुंडली के इसाफ से आप देखे चांपर यह भारत की कुंडली है और जो लगन है वो है विषप राशी तो विषप राशी के इसाफसे देखोगे तो गुरू आठवे घर को और ग्यारवे घर को प्रभावित करेंगे नाचुरली जो करेंगे वो नाचुरली नव और बारा को करेंगे तो आज और ग्यारा मैंने बता दिया आपको आज की पोजिशन आज गुरू दसवे घर में है उसी भारत की कुंडली के मुताबिब जिन घरों पे उनकी दिस्टी पड़ रही है आस्पेट कहते हैं से हम वो है दो, चार और छे दूसरा घर मार का कहा गया है चौथे घर को कहा गया है जब हम लोग पूरे हम कहते हैं कि मासिस को देखते हैं तो चौथे घर से देखते हैं लोगों को देखते हैं हमारी प्रजा को देखते हैं चटा घर जो है वो बिमारियों का है अरचनों का है अपसिकल का है दुश्मन का है चटा घर अब इस पदा में मैं यह बताता हूं कि यह निकल चुकी है लेकिन फिर भी मैं आपको यह बता देता हूं कि जो भी कुछ लिख पढ़ा गया है यह मेरे अपने खुद के शब्द नहीं है यह शब्द आप गूगल सर्च करकर के पदास पढ़ सकते हो यहां पर दिया हुआ है यह एक अरद्रा नफसेतर का ऐसा प्रभाव है जहां पर हम अलग-अलग चीजों की खोज करते हैं ओके और बहुत ही जिग्यास प्रभान आने को है और यह बहुत ही जिग्यास बोलते ना के गलत समय अनफेवरेबल समय दर्शाता है हमें अब क्योंकि यह तारीक निकल चुकी है आज हम बात करते हैं फिर 10 डिग्री से अभी देखिए हां पर 10 डिग्री से 13 10 डिग्री से लेके 13 डिग्री और 20 मिनट पे पहली मई से पाच्वी मई तक अब मंगल अर्दरा नक्षित्र में दूसरे पदा में मकर राशी में प्रवेश कर चुके हैं जिसके मालिक है शनी देव जो दसवे घर को ग्यारवे घर को नाच्रली रूल करते हैं लेकिन आज की स्थिती में वो जो घर को देख रहे हैं वो है चोछंए ग्यारवा और च्ठटे घर में अब मैं बता दूंगेरवा घर सोशल सरकल का बोला गया एक उससे क्या मतलब है आपको बताता हूं सोश्यल सरकल को ये लिमिट कर रहे हैं ले को गूरू हर चीज को बढ़ाते हैं आख शनीदेव और चीजब करते हैं लिमिट बेगरते हैं यह भी चट्टे घर को देख रहे हैं यानकि उसी घर की बात कर रहा हूं पर जहां, पर भी स्थ प्रभाव क्या होने जा रहा है जादा तर नेगेटिव चीजें आपके सामने आती है बहुत नेगेटिव चीजें आपको दिखेंगी मतलब एक में से लेके पांच में तक मैं नेगेटिव चीज देख रहा हूँ और जितने भी मटीरियल चीजें हैं जैसे कि मटीरियल चीजें हम जिन जिन चीज़ों की इच्छाय रखती हैं पैसा ओदा शौरत दौलत उसको उसको शनीदेव डेफिनेटली कंट्रोल कर लेंगे लिमिट कर लेंगे और जिससे हमारे अंदर फरस्टेशन आ जाएगा गुशा आ जाएगा एग्रेशन बढ़ जाएगा ये फरस्टेशन बिल्ट अप करेगा एक से लेके पांच मुई तक अब क्या होगा अब याद रठना यहां पर एक बात है जैसे कि धनू राशी तर draining is न कुम्ब राशी चोत बाद में जो में राशी वह भी गुरुपी राशी है तो यह जो दो चीज में लेके याम किया रहा है Electric या electricity से संबंदित बहुत सी चीजों को ये पदा दर्शाता है scientific जो भी हमारे science है research है इन चीजों से इस पदा का सीधा सिधा संबंद है ये पदा ये भी बोलता है कि वो तूफान जिसकी मैंने बात की थी आपसे a storm with lightning तुफान और साथ में बिजली का कड़ा करना बिजली की तरह रफता होना और suddenly एकदम से यकायक आप देखोगे कि it is a burst of inspiration यानि कि एक दूसरे से हम प्रभावित होंगे एक दूसरे से हम चीजों को सीखेंगे और हमारी mental activities बहुत बढ़ जाएंगी अब ये कैसे होने जा रहा है क्या होने जा रहा है ये दीव्यदस्टी तो हम में नहीं है कुछ लोगों में हो सकती है मुझ में तो नहीं है हम देखेंगे कि ये burst of inspiration और mental activities क्या है ये क्या चीज़ है यहाँ पर मैं ये भी बता दूँ के मैंने आपसे पहले भी कहा था मैं आता हुआ एक natural जबर्दस बरसात और साथ में lightning देख रहा हूँ इस वक्त आपको ये बात में और बता दूँ अब आते हैं हम लोग जब 11 मैं की तारिक होगी और 16 मैं तक मंगल इसी अर्दरा नक्षितर में बिल्कुल आखरी छोर पे पहुँच चुके होंगे और वो पुनरवासू की तरफ ब्रह्मन कर रहे हैं लेकिन 11 मैं और 16 मैं के बीच में क्या होना ही जा रहा है आप देखिए यहाँ पर सेम चीज रहेगी क्योंके यह मीन राश्ची है तो फिर गुरू की जुत्ती बाते मैं यहाँ पर लिखी जाएगी लेकिन यहाँ पर देखिए यह बहुत ही एक बुत है ना के अंधेरे में रोशनी की एक किरन बहुत होती है कुछ इसी तरह से आपको दिखने में जा रहा है यहाँ पर देखिए बहुत सेंसिटिव मामला होगा बहुत इमोशनल मामला होगा लोग एक दुस्यों की बातों को समझेंगे बहुत हैं कि आज भी हम बहुत इमोशनल ने हैं लोगों के मृत्यू देख रहे हैं लोगों को अपनों से बिछडते हुए देख रहे हैं यह चीजों का बहुत प्रभाव पढ़ने जा रहा है यह पदा बता रहा है कि वो जो तुफान आया था आया है वो तुफान अब थम रहा है The strong is ending और चीजें आगे अच्छी होने जा रही है चीजें सामाने होने जा रही है एक शांती का बातावरण आने जा रहा है चीजें थम रही हैं समल रही हैं मैं यह नहीं कह रहा कि चीजें पूरी तरह से कंट्रोल में आ जाएंगी लेकिन आज जो परस्तितियां बनके उत्पन हुई है उससे कई जादा हमें अच्छी कंडिशन नज़र आएंगी डेट होगी 16 मई के बाद क्योंकि मैं जानता था कि कुछ दोग मुझे से बोल सकते कि यह बात तो टीव भी बोली जारी है तो वो डॉक्टर्स अपना अनुमान लगा रहे हैं आ एस्टरोजिकली समझने की कोशिश कर रहे कि क्या वो जो अनुमान लगा रहे हैं क्या एस्टरोजी भी उसे सपोर्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है उसी को देखने की मैंने कोशिश की और इस कोशिश में जो मैंने समझा जो मैंने पढ़ा और जो मैंने इस बोर्ड पे लिखा वही मैं आपको बता चुका हूँ और देखते हैं परातना करते हैं कि सभी के साथ अच्छा हो ये वक्त ऐसा है जहां पर मैं आप लोगों से गुर्जाजिश करूँगा कि प्लीज अपने घर में बने रहें अपन भी हमारे पास kun super resources घर में बने रहें किस ये वक्त नहीं है कि हम किसी एक दूसरे को ब्लेम करें चाएक वह गौवर्मेंट हो चाएक वह कोई भी हो या वह जिस तरह के भी हालात हो यह ब्लेम गेम से हमारा काम नहीं होने जा रहा हमें उपर वाले से हाथ जुड़के प्रात्ना करनी है कहीं न कहीं हमसे गलती जरूर हुई है हमने बहुत जिन्दगी को बहुत आसान समझ लिया था, इतना आसान है नहीं, उपर वाला हमेशा बताने की कोशिश हमें हमेशा करता है, अलग-अलग माध्यम से, के वो सबसे बलवान है, हमारे हाथ में कुछ नहीं है, हम कितने भी आगे चले जाएं, टेक्नोलोजी में, साइन्स में, वो हमेशा चार कदम आगे ही रहेगा, हमें यह समझना चाहिए, तैंक्यू सो मच,